agra police ने तहसील सदर से 18 जनवरी को हुई चोरी के मामले का खुलासा कर दिया है और दो आरोपियों को पकड़ भी लिया है। उनसे चौरासी हज़ार पाँच सौ रुपये बरामद हुए हैं। दरअसल 18 जनवरी को दस्तावेज लेखक मुश्ताक के काउंटर से 10 लाख रुपए की चोरी हुई। घटना सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हो गई थी, लेकिन आरोपी नहीं पकड़े जा रहे थे। इसको लेकर दस्तावेज लेखक, स्टाम्प वेंडर और वकीलों ने प्रदर्शन भी किया। इसको लेकर लगातार पुलिस अपनी जांच पड़ताल को आगे बढ़ा रही थी और उसी क्रम में जो अहम सुराग मिले सीसीटीवी कैमरों के जरिए, उसके बाद आरोपी जो शिवम है, विशाल है, उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों सगे भाई हैं और विशाल पर पहले भी 16 मुकदमे दर्ज हैं। बड़ी बात यह है कि जो दो आरोपी फरार हैं वो भी विशाल और शिवम के रिश्ते में चाचा लगते हैं, परिवार के ही लोग हैं। तो कुल मिला के पूरा परिवार इस तरह की चोरियों को पहले से अंजाम देता आया है। तो पूछताछ में ये भी पता चला है कि तहसील सदर से पहले भी तीन से चार चोरियों को इन लोगों ने अंजाम दिया है। जो बाकी जो पैसा है पुलिस उसको रिकवर करने का प्रयास कर रही है। कुल मिला के इस मामले में लगातार जो तहसील स्तर से जुड़े हुए तमाम जो लोग थे उनका प्रेशर बना हुआ था और अब जाकर पुलिस को भी सुकून मिला है कि जब दो बदमाश गिरफ्त में आए हैं।
अट्ठारह एक दो हज़ार तेईस को मुश्ताक नामक वादी के द्वारा तहरीर दी गई कि उसका जो वहाँ पे बैठने का स्थान है वहाँ से 10 लाख रुपए की चोरी हो गई है। पुलिस इस मुकदमे की छानबीन में जुटी और पुलिस ने सीसीटीवी कैमरा देखकर सुराग दर सुराग इकट्ठा किया और उसके आधार पर यह खुलासा किया गया है। जैसे वो जिस ऑटो से बैठकर भागे थे वो उसको पूरा ट्रैक किया गया और उसके बाद दो व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है। जो दो व्यक्ति गिरफ्तार किए गए हैं उनका नाम है विशाल गोस्वामी उर्फ ज्वाला, पुत्र स्वर्गीय रमेश चंद्र, और दूसरा शिवम गोस्वामी उर्फ खली, पुत्र स्वर्गीय रमेश चंद्र। ये ये दोनों अपने में भाई हैं और ये अपने चाचा और एक और व्यक्ति जिसका नाम अभी तक पुलिस को पता नहीं चला है क्योंकि इन्होंने बयान में उसका नाम बता नहीं पाए हैं। चार लोगों के साथ मिलकर ये चोरी की थी और पुलिस ने इनके पास से चोरी के चौरासी हज़ार पाँच सौ रुपये बरामद किए हैं और जो दो अभियुक्त अभी पर फरार हैं उनको गिरफ्तार करने का प्रयास किया जा रहा है। इनसे पूछताछ में ये तथ्य सामने आया है कि ये पहले भी तीन से चार बार तहसील परिसर में ही बस्ते से छोटी मोटी चोरियां करते रहे हैं, लेकिन ये कभी भी पकड़ में नहीं आए हैं और पुलिस को कोई भी ऐसी तहरीर पहले प्राप्त नहीं हुई थी जिसके आधार पर कोई मुकदमा लिखा हुआ हो। लेकिन <clears throat> इनका जब आपराधिक इतिहास देखा गया तो इनका विशाल के आपराधिक इतिहास में सोलह मुकदमे पूर्व से ही पंजीकृत हैं।
और इनके बारे में पता किया गया तो इनका अपराध से जुड़ा रहने का साक्ष्य भी मिला है। पुलिस इस पूरे मामले की और गहराई से जांच कर रही है। जो दो अभियुक्त फरार हैं उनको भी गिरफ्तार करने का प्रयास किया जा रहा है। और इन्होंने जो पूछताछ में बताया है कि लगभग पाँच से छः लाख के आसपास के रुपए इनको वहाँ से बरामद हुए थे। पुलिस बाकी रकम को रकम को भी प्राप्त करने का प्रयास कर रही है, बरामद करने का प्रयास कर रही है।
सर पीड़ित द्वारा बताया गया दस लाख की चोरी है उसमें कुछ अमाउंट की फिगर में कुछ डिस्टेंस थी कुछ उसमें भी हुआ है क्या सर?
हाँ, यहाँ पे जो लोग पकड़े गए हैं इनके द्वारा पाँच से छः के आसपास ही कबूला जा रहा है। बाकी पुलिस जांच कर रही है, सच्चाई क्या है इसका पता लगा रही है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।